अस्सलाम वालेकुम फार्मर्स, खुश आमदीद। आज से एक नया वीडियो सिलसिला शुरू होने जा रहा है। जैसे मैंने आप लोगों से कहा था कि मैं एक नया सिलसिला भी बनाऊंगा जिसमें हम गोश्त की प्रोडक्शन के बारे में खुसूसी तौर पर फोकस करेंगे और उसमें एक अच्छे रिज़ल्ट कैसे लिए जा सकते हैं, किसान को जो है वो शॉर्ट टर्म में कैसे मुनाफा हो सकता है। इन इसके बारे में तफसीलन वीडियोज़ होंगी, पार्ट्स के एपिसोड्स की सूरत में मैं एक पूरा एपिसोड का सिलसिला बनाऊंगा, उसमें शेयर करूंगा कि कैसे आप किस मौसम में जानवर लिए जाएं और उनकी देखभाल में क्या क्या चीज़ें ज़रूरी हैं, वो कितना वज़न कर सकते हैं, कितनी कीमत पर ख़रीदा है, कब बेचे जा सकते हैं, गोश्त के हिसाब से ज़्यादा बेचना बेहतर है या उनको किसी ईद या त्यौहार के मौके पर बेचना ज़्यादा बेहतर है, किस तरह बेचना ज़्यादा बेहतर है। तो इसमें हम माशाल्लाह, मुझे याद है कि हम बचपन से ही यहाँ आया करते थे अपने वालिद साहब के साथ और तब से ही ये सारी सिलसिला चल रहा है। और अल्हम्दुलिल्लाह हम इसमें एक प्लान तरीके से, जैसे मैंने कहा था कि एक फार्मर हमेशा प्लान करता है, बगैर प्लानिंग के फार्मर कभी भी नहीं चलता। वो प्लान बनाता है, उसको एग्जीक्यूशन के लिए तैयारी करता है, उसको चीज़ों ऐसी चीज़ों को मैनेज करता है और उस तरह चलाता है। हमारे यहाँ बाग भी है, आम का बाग भी है, किन्नुआ का बाग भी है, लेकिन उसके साथ साथ हमने इसमें मीट के लिए भी एक सिलसिला बनाया हुआ है। उसमें सबसे पहले शेड बनाने की तैयारी होती है कि शेड कैसे बनाना है, इसके लिए हमें क्या क्या ज़रूरी है, गर्मियों में जानवरों के क्या मसाइल हैं, सर्दियों में क्या मसाइल हैं। तो मैं एक छोटा सा ओवरव्यू दे देता हूँ। ओवरव्यू में ये है कि पाकिस्तान में और दुनिया भर में कोई ना कोई त्यौहार ज़रूर होता है। उस त्यौहार में जो है ना गोश्त बड़े शौक़ से खाया जाता है। जैसे पाकिस्तान में अगर आप त्यौहार की बात करें तो बड़ी ईद जिसको हम कहते हैं, उसमें कुर्बानी के लिए लोगों ने जानवर लेनी होते हैं। तो हम बेसिकली क्या करते हैं, हम ऑन डिमांड जानवर प्रोड्यूस करते हैं। प्रोड्यूस करने से मतलब मीट की जो है ना प्रोडक्शन को हम फास्ट करते हैं। ऑन डिमांड से क्या मुराद है? ऑन डिमांड से ये मुराद है कि आप पचास से साठ या सत्तर जानवर जो लोग पहले लिखवा देते हैं, फ़र्ज़ करें हमारे जानने वालों में से दस पंद्रह जानवर उधर चले गए, फ्रेंड्स की लिस्ट निकाले जाते हैं, दस पंद्रह जानवर उधर चले जाते हैं। और <clears throat> जैसे इज्तिमाई कुर्बानी होती है, आपके इलाके की जो जामिया मस्जिद है वहाँ से आपको डिमांड आ जाती है कि हमें इतने जानवर चाहिए होंगे, इस वेट के चाहिए होंगे। तो सबसे पहले जो कन्फर्मेशन है, जिस चीज़ का थ्रेट होता है कि मुझे अच्छा रेट मिलेगा नहीं मिलेगा, मुझे मंडी में रुलना तो नहीं पड़ेगा, सबसे पहले आपने मार्केट आइडेंटिफाई करनी है कि आपकी मार्केट ओके, आपको सेल करने में इशू तो नहीं है, यानी आप ऑन पर्पस सेल कर रहे हैं, विदाउट पर्पस उसकी प्रोडक्शन नहीं कर रहे ना। मतलब आपको पता है कि मैं किस लिए प्रोड्यूस कर रहा हूँ और कितने वेट का करना है, तो आप उसी हिसाब से जानवर ख़रीदते हैं और उसको तैयार करते हैं और उसको बेच देते हैं। तो एक छोटा सा आइडिया मैं आपके साथ शेयर कर लेता हूँ जो प्रैक्टिकली हम कर रहे हैं। हम ये करते हैं कि अभी कोहरा बहुत ज़्यादा पड़ा है, उसकी वजह से सर्दी बहुत ज़्यादा हो गई, कुछ जानवर भी मर रहे हैं और इस वजह से जो है ना जो फार्मर थोड़ा डर भी जाता है। तो इस मौसम में अगर आप चाहें, अगर आपके पास कवर किया हुआ इलाका है, यानी छत वगैरह है, आपने बनाया हुआ सिस्टम को, <clears throat> तो आप जानवर ले सकते हैं। लेकिन अगर आपने आ, ऐसा कोई कवर की हुई जगह नहीं है, तो अभी आप रुक जाएं, टेम्परेचर थोड़ा ठीक हो जाए तो आप ख़रीद सकते हैं ना, जानवर ले सकते हैं। अच्छा, उसमें दूसरा सबसे बड़ी बात यह है कि हमने किस एज का जानवर लेना है और शरी तौर पर हमें क्या चाहिए होगा, ये सारी इन चीज़ों को देख लेते हैं। तो कुर्बानी के लिए जो जानवर है उसकी उम्र ढाई साल होनी चाहिए। तो ढाई साल के हिसाब से अभी सात महीने आठ महीने अगस्त में ईद आई थी, तो अब जुलाई के एंड में आएगी, तो उस हिसाब से हमें तकरीबन साढ़े छः महीने हमारे पास ये छः में सिक्स मंथ बाकी हैं। तो सिक्स मंथ के हिसाब से हमने क्या करना है, हमने दो साल का बच्चा लेना है। अब दो साल का बच्चा तकरीबन हंड्रेड के जी सौ किलो के दरमियान या ऊपर और नीचे इस रेंज में आप ले सकते हैं, और वो अठारह हज़ार रुपये फ़ी मन के हिसाब से मिल जाता है। सर्दियों में कुछ क्योंकि कुछ जो किसान होते हैं छोटे, उनके पास रिहाइश का प्रॉब्लम होता है और वो उसको रख नहीं पाते और उसकी मोर्टालिटी मौत की वजह से या उसके मर जाने की वजह से उसको बेच देते हैं। तो अगर आपके पास सहूलत है शेड वगैरह की तो आप एक अच्छे रेट पर आजकल के दौर में ले सकते हैं, ठीक है। इसी तरह बकरियों का भी है, अगर आप बकरे या बकरियां पालना चाहते हैं ईद के लिए तो वो भी ये सीज़न ठीक है, लेकिन अभी छोटा बच्चा इतना ना ले। अच्छा जी, हम वापस आते हैं उसी पॉइंट पर कि सौ किलो का आप जानवर ले लें अट्ठारह हज़ार फ़ी मन के हिसाब से। आप उसको नॉर्मल फीड कराएंगे ना तो वो ढाई किलो ढाई मन का आपने लिया है, वो तकरीबन चार साढ़े चार मन का हो जाएगा। यानी जितने वेट का आपने लिया है और उतना ही वेट उससे आप गेन कर सकते हैं। तो <clears throat> जब आप उसको सेल करेंगे ना तो एक तो डिमांड जो हमने निकाली थी कि अगर खुदा उसमें ऐसा होता है कि वेट के हिसाब से अगर बेचा जाए तो तकरीबन देखें कि आपने लिया था जानवर चालीस हज़ार से पचास हज़ार की रेंज में, फ़र्ज़ करें पैंतालीस हज़ार में मिला आपको, और उसके बाद आपने उसको बेच दिया है तकरीबन सत्तर से अस्सी हज़ार की रेंज में। उसके ऊपर मेहनत की है, उसको खाना शाना मतलब जो उसके चारा वगैरह है उसको पूरा मुकम्मल किया है, उस हिसाब से हमने उसको बनाकर बेच दिए। तो इसके ऊपर आपको अठारह से बीस हज़ार बच जाते हैं या पंद्रह हज़ार भी बच जाते हैं इन केस आप अगर फ़ी यूनिट यानी एक जानवर के हिसाब से। तो आप अपनी एरिया का तयन कर लें और चारे का तयन कर लें कि उसके ऊपर चारे की कितनी कीमत आएगी। अगर आपने खुद बीजा हुआ है उसको चारे को तो फिर तो कोई ज़्यादा इशू नहीं होगा, लेकिन अगर आपने बाहर से लेना है तो फिर इशू होगा, यानी उसकी जो है ना उसकी कीमत पे करनी पड़ेगी। इस हिसाब से अगर आप देखेंगे तो तकरीबन पंद्रह हज़ार एक जानवर पीछे बच जाए अगर ईद पर, और आपने दस जानवर रखे हुए और छः महीने की मेहनत है, तो तकरीबन आपको डेढ़ से दो लाख रुपया बच जाएगा। ठीक है, ये छोटी सी जगह पर है जहां आपको कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम नहीं करना, बहुत छोटा सा काम करना है। छोटे से काम से मुराद ये है कि आपके पास दस जानवर खड़े करने की जगह हो, उनके पानी पिलाने के, उनको जो है ना चारा वगैरह देने के अच्छा इंतज़ाम हो, that's it. अगर आपके पास ज़्यादा जगह है।
अगर आपके पास ज़्यादा जगह है, रिसोर्सेज ज़्यादा है, तो आप इस प्रोडक्शन को बढ़ा भी सकते हैं, ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो आज की वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं और ये सिर्फ बेसिक इंट्रोडक्शन था। मैं नेक्स्ट वीडियो भी अभी साथ ही रिकॉर्ड करने की कोशिश करूँगा कि उसमें मैं आपको एस्टिमेट दे सकूँ शेड के लिए और हम क्या करने जा रहे हैं। बेसिकली मेरा अपना हमारा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि ये चीज़ों को बारे में ऐसा ना लगे कि मैं आर्टिफिशियली तौर पर या सिर्फ किताबी बातें कर रहा हूँ, ऐसा ना हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह आप देख सकते हैं हमारे बागात भी हैं, ज़मीन भी है माशाल्लाह, मैंगो का बाग भी है, ठीक है। और और हम यहाँ फ़न के लिए भी आते होते हैं अपनी फैमिली के साथ अमूमन। और ये भाई मेरे साथ आए हुए हैं, ठीक है। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं और उसमें मैं आपको इसकी कॉस्ट एस्टिमेशन और इन चीज़ों के बारे में बताता हूँ।